बहुत बड़ा नोटिस बिहार सरकार आई सी डी एस निदेशालय की ओर से निकल के सामने आ रहा है। जी हां, आपको जान करके हैरानी होगी कि आज चार नवंबर दो हज़ार तेईस को सुबह साढ़े दस से साढ़े ग्यारह बजे तक बिहार के सभी जिलों के डी पी ओ के साथ आई सी डी एस के अंतर्गत जो समाज कल्याण विभाग के सचिव हैं उनके साथ जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बड़ी मीटिंग आयोजित की गई थी। इस मीटिंग में बहुत ही बड़ा निर्देश आप सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए निर्गत किया गया है। जी हां, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को चयन मुक्त करने की प्रक्रिया जो है अब शुरू हो जाएगी। इसके संबंध में मुझे एक दो जिलों से रिपोर्ट और उन जिलों का लेटर प्राप्त हुआ है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी देखने को मिलेगी। अब इस खबर को देख करके, चयन मुक्ति की अनुशंसा को देख करके आपको परेशान नहीं होना है। संघ इसके बारे में बहुत जल्द निर्णय लेगा और इसका लेटर मुझे बहुत जल्द भी प्राप्त होगा, क्योंकि इसके पहले तक जो है दो बार तीन बार तक वार्ता हुई और कई बार आई सी डी एस ने प्रयास किया कि आंगनबाड़ी वर्कर्स काम पर चली आए। दो तीन बार अल्टीमेटम भी दिया गया, घर घर जा करके नोटिस चिपकाया गया, एल एस द्वारा नोटिस भेजा गया, लेकिन आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और संघ वापस आने को तैयार नहीं थे। लेकिन अब जो है सीधे हुए इस मीटिंग में समाज कल्याण विभाग के सचिव, जिन्होंने एक नवंबर दो हज़ार तेईस को जो है संघ के साथ जो है मीटिंग की थी अपने चैम्बर पर, लेकिन कोई निर्णय निकल के सामने नहीं आया। और आज चार तारीख को मीटिंग हुई है, उसमें जो है जिलों को निर्देश दे दिया गया है कि जो सेविका सहायिका जल्द से जल्द योगदान करके अपने काम पर वापस नहीं आती है उनकी नौकरी समाप्त कर दी जाएगी, उनको चयन मुक्त कर दिया जाएगा। चलिए हम आपको एक जिले का लेटर दिखाते हैं, सारी चीजें समझाते हैं। मामले को गंभीरता से लेते हुए पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को जानकारी मिल पाए, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा।
तो चयन मुक्ति के संबंध में जो लेटर आप लोग देख पा रहे हैं या पूरा वीडियो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आप सभी को कह दूं, वीडियो पूरा देखिएगा, अन्यथा बीच की चीज़ें अगर छूटेंगी तो बिना मतलब आप कमेंट कीजिएगा और आपको चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। वीडियो पूरा एकदम लाइन से देखिए, स्किप मत कीजिएगा। थोड़ी गंभीरता से इस नोटिस को समझिएगा। जो आई सी डी एस के अंतर्गत जो समाज कल्याण विभाग के सेक्रेटरी हैं, सचिव हैं, उनके द्वारा जो है आज के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बैठक के बाद जो है निर्देश जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए, मुझे सासाराम रोहतास जिले से वहाँ के समाहरणालय यानी कि कलेक्ट्रेट ऑफिस से डी पी ओ के माध्यम से जिला प्रोग्राम पदाधिकारी आई सी डी एस की ओर से इस लेटर को जारी किया गया है। इसकी संचिका संख्या यानी पत्रांक वगैरह सोलह सौ उन्नीस है। और सबसे पहले डेट आप लोग देख लीजिए, सासाराम जिले के लिए ये अभी फिलहाल सिर्फ सासाराम जिले के लिए जारी हुआ है, लेकिन निश्चित रूप से ये अन्य सभी जिलों में जारी होगा, क्योंकि आई सी डी एस के अंतर्गत समाज कल्याण विभाग के सचिव का निर्देश आज ही आया हुआ है, चार नवंबर दो हज़ार तेईस। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं चार ग्यारह दो हज़ार तेईस। वीडियो को पूरा देखिएगा। शुरुआत में मैं आपसे कहूँगा गंभीरतापूर्वक देखिएगा, वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा अन्य सेविकाओं तक, क्योंकि ये अफरा तफरी का जो माहौल अब बनेगा इससे जो है कहीं ना कहीं बहुत बड़ी परेशानियों का सामना सभी को करना पड़ सकता है।
उसके पहले मैं बता दूं, इस पर जो भी निर्णय होगा वो संघ के द्वारा लिया जाएगा कि आगे हड़ताल में क्या रहेगा नहीं रहेगा, क्योंकि हमारी तरफ से जो लड़ाई है, आंगनबाड़ी वर्कर की तरफ से जो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं लड़ाई का, वो संघ की ओर से किया जा रहा है। और बार बार संघ ये कह रहा है कि हड़ताल फिलहाल नहीं टूटने वाली, सरकार जो है दबाव बना रही है वगैरह वगैरह। तो चलिए इस खबर को, इस लेटर को पूरा समझते हैं। देखिए, प्रेषक जो है डी पी ओ रोहतास सासाराम, यानी सासाराम रोहतास जिले के डी पी ओ के द्वारा इस लेटर को जारी किया गया है। और इस लेटर को इस जिले में, कौन से जिले में, रोहतास जिले के जितने भी परियोजना है सभी सी डी पी ओ को, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को जारी किया गया है। आज ही जारी किया गया कुछ समय पहले। पत्र का विषय देख लीजिए, आपको देख करके थोड़ी सी बेचैनी हो सकती है, लेकिन वीडियो पहले पूरा देख के समझ लीजिए। विषय है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को चयन मुक्त करने हेतु अनुशंसा भेजने के संबंध में, यानी कि अब सभी जिलों से धीरे धीरे करके अनुशंसा ली जाएगी, डिटेल ली जाएगी कौन सी सेविका सहायिका को चयन मुक्त करना है, नौकरी से हटाना है। देख करके आप परेशान मत होइए। लिखा गया है, महाशय उपयुक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि दिनांक चार नवंबर दो हज़ार तेईस, आज ही चार नवंबर है, और आज ही सुबह साढ़े दस से साढ़े ग्यारह बजे तक समाज कल्याण विभाग के सचिव बिहार पटना की अध्यक्षता में आयोजित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षात्मक बैठक में परियोजना अंतर्गत हड़ताल पर चल रही सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को तत्काल प्रभाव से वापस आकर योगदान कर केंद्र संचालन हेतु निर्देश प्राप्त है। ध्यान से समझिएगा, आज जो है चार नवंबर को जो मीटिंग हुई है सुबह साढ़े दस से साढ़े ग्यारह बजे तक समाज कल्याण विभाग के सचिव पटना की अध्यक्षता में ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी, ऑनलाइन मीटिंग हुई थी। इसमें सभी जिलों को, डी पी ओ को और सी डी पी ओ को ये निर्देश दिया गया है कि जिन जिन परियोजना में जो जो सेविका सहायिका हड़ताल पर है सभी को जल्द से जल्द तत्काल प्रभाव से ही वापस योगदान देकर केंद्र संचालन जल्द से जल्द करना सुनिश्चित करें। अगर नहीं होता है तो क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के द्वारा अगर योगदान देकर अपने कर्तव्य पर वापस आकर केंद्र का संचालन नहीं करती हैं तो वैसे सेविका सहायिका को चिन्हित कर, यानी लिस्ट बनाकर अनुशंसा करके परियोजना स्तर से ही अनुशंसा होगी। हर एक परियोजना में डिटेल लिया जाएगा कि कौन कौन सेविका वापस नहीं आ रही है और उसका डिटेल लेकर चिन्हित करके अविलंब चयन मुक्ति के नियमानुसार कार्रवाई प्रारंभ करने का निर्देश दिया गया है। ध्यान से समझिएगा, निर्देश जो है समाज कल्याण विभाग के सचिव जो मेरे मुताबिक प्रेम सिंह मीना जी हैं, इनके द्वारा जो है वो दिया गया है। और ये वही सचिव महोदय हैं जिन्होंने एक नवंबर को आई सी डी एस के जो सॉरी समाज आ, बिहार के जो आंगनबाड़ी के संघ है, चार गुट है, उनके साथ मीटिंग की हुई थी, लेकिन कोई निर्णय निकल के नहीं आया। इसके पहले भी आई सी डी एस विभाग ने दो तीन बार नोटिस दिया हुआ था पेपर में और साथ में वापस आने के लिए कई बार वार्ता हो, लेकिन सारी चीज़ें फेल हो गई, विफल हुई। अंततः जो है अब जो है चयन मुक्ति करने के लिए लिस्ट मांगा जा रहा है कि कौन सी सेविका सहायिका वापस नहीं आ रही है। ये आज ही निर्देश दिया गया है और बहुत ही जल्द कुछ मिनटों में आई सी डी एस का ऑफिशियल लेटर भी प्राप्त हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया है, अतः उक्त के आलोक में सभी सी डी पी ओ जो रोहतास जिला के हैं, उनको निर्देश दिया जाता है कि हड़ताल में चल रही सभी, चाहे वो सेविका हो या सहायिका हो, उनको योगदान करवाते हुए केंद्र का संचालन सुनिश्चित करेंगी। साथ ही जिन आंगनबाड़ी सेविका या सहायिका के द्वारा अगर योगदान देकर अपने कर्तव्य पर वापस नहीं आती है तो वैसे सेविका सहायिका को आदेश अवहेलना के मामले में तत्काल प्रभाव से उसी समय चयन मुक्ति के अनुशंसा नियम अनुसार अधोहस्ताक्षरी को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें ताकि आगे कार्रवाई की जा सके। नीचे की तरफ आ करके मैं आपको दिखा दूँ चार नवंबर दो हज़ार तेईस का डेट और यहाँ पर जो रोहतास सासाराम जिले के डी पी ओ उनका सिग्नेचर भी देखने को मिल जा रहा है। आज बड़ी मीटिंग ये जो है सिर्फ आंगनबाड़ी वर्कर्स के हड़ताल के संबंध में किस प्रकार कार्रवाई करनी वो ली गई है, क्योंकि दो तीन बार वार्ता हुई और दो तीन बार नोटिस भी आया, लेकिन कोई सेविका सहायिका काम पर वापस नहीं आई। अब बात करते हैं कि अनुशंसा वाले इस अपडेट के बाद अब सेविकाओं सहायिकाओं में जिस प्रकार का माहौल होगा तो क्या करना चाहिए। देखिए, मालूम आपको होना चाहिए कि आप सभी आंगनबाड़ी वर्कर्स के जो प्रतिनिधित्व है वो संघ कर रहा है, यानी कर्मचारी संघ या संयुक्त संघर्ष मोर्चा या फिर संयुक्त संघर्ष समिति, जो भी गुट है, चार पांच गुट है बिहार में, वो लोग कर रहे हैं। अब उन लोगों के अधीन आप सभी सेविका सहायिका जो है हड़ताल कर रही है, उनके सूचना के मुताबिक हड़ताल कर रही हैं। तो इस पर बहुत जल्द संघ का भी एक जवाब आएगा, लेटर आएगा कि आगे हड़ताल की स्थिति क्या रहेगी। और ये भी हो सकता है कि दो लाख सेविका सहायिका को चयन मुक्त कर देने से सरकार का काम नहीं चलने वाला है, फिर से इतनी जल्दी बहाली करके और सारे काम को शुरुआत कर देना पॉसिबल नहीं है। तो इस पर क्या निर्णय लेना चाहिए? क्या सेविका को काम पर वापस आना चाहिए या फिर जो है हड़ताल जारी रखना चाहिए? मैं आप लोगों से स्वेच्छापूर्वक चाहूँगा कि कमेंट करके बताइए कि क्या आप लोगों को हड़ताल पर वापस आ जाना चाहिए या फिर हड़ताल को जारी रखना चाहिए। ये आप अपने स्वेच्छा से बताइएगा, मेरा इसमें फ़िलहाल कोई मत नहीं है। लेकिन इन सारी चीज़ों के अलावा जो हमारा प्रतिनिधित्व जो संघ कर रहा है उसका लेटर आएगा और आई सी डी एस को वो कुछ ना कुछ जवाब देंगे, वो बात की बात होगी। लेकिन फ़िलहाल अफरा तफरी का माहौल आपके अंदर आ गया होगा, थोड़ा सा धैर्य रखिए। जो प्रतिनिधित्व संघ कर रहा है, संगठन कर रहे हैं, नेता कर रहे हैं, बहुत ही जल्द इस पर निर्णय आने वाला है। अभी सिर्फ जो है मुझे एक दो जिलों का प्राप्त हुआ रोहतास सासाराम का, अभी आपके ज़िले में भी बहुत जल्द ये लेटर आ जाएगा और साथ में आई सी डी एस का ऑफिशियल लेटर भी अलग से आ जाएगा। उम्मीद है इस यूजफुल वीडियो से आपको जानकारी मिली होगी, बहुत बड़ी जानकारी थी। तब तक के लिए धन्यवाद।